कहानी नंबर 64 गैर हाजिर कंधे अरुण साहब अपने आपको भागिशाली मानते थे कारण यह था कि उनके दौनों पुत्र आई-ाई-टी करने के बाद लगबग एक करोड रुपे का वेतन अमेरिका से प्राप्त कर रहे थे अरुण साहब जब सेवा निवरत हुए तो उनकी इच्छा हुई कि उनका एक पुत्र भारत लोटाए और उनके साथ ही रहे परन्तु अमेरिका जाने के बाद कोई पुत्र भारत आने को तैयार नहीं हुआ उल्टे उन्होंने अरुण साहब को अमेरिका आकर बसनी की सलाह दी अरुण साहब अपनी पत्नी भावना के साथ अमेरिका गए परन्तु उनका मन वहाँ पर बिलकुल नहीं लगा और वे वापस भारत लोटाए दुर्भागिस से अरुण साहब की पत्नी को लकवा हो गया और पत्नी पूर्ण तह पती की सेवा पर निर्बर हो गई प्रातह नित्य कर्म से लेकर खिलाने पिलाने दवाई देने आदी का संपूर्ण कार अरुण साहब के भरोसे पर था पत्नी की जुबान भी लखवे के कारण चली गई थी अरुण साहब पूर्ण निस्ठा और स्ने से पती धर्म का निर्वाहन कर रहे थे एक रात्री अरुण साहब ने दवाई वगेरा देकर भावना को सुलाया और स्वयम भी पास लगे हुए पलंग पर सोने चल दिये रात्री के लगबग दो बजे हार्ट अटेक से अरुण साहब की मौत हो गई पत्नी प्राता छे बजे जब जागी तो इंतिजार करने लगी कि पत्नी आकर नित्य कर्म से निवरत होने में उसकी मदद करेंगे इंतिजार करते करते पत्नी को किसी अनिस्ट की आशंका हुई जूकि पत्नी स्वयम चलने में असमर्थ थी उसने अपने आपको पलंग से नीचे गिराया और फिर घसीटते हुए अपने पती के पलंग के पास पहुँची। उसने पती को हिलाया, डुलाया पर कोई हलचल नहीं हुई। पत्नी समझ गई कि अरोण सहाब नहीं रहे। पत्नी की जुबान लकवे के कारण चली गई थी। अतहा किसी को आवाज देकर बुलाना भी पत पत्नी ने पडोसी को सूचना देने के लिए घसीटते हुए फोन की तरह बढ़ना शुरू किया। लगभग चार घंटे की मशक्कत के बाद वह फोन तक पहुची और उसने फोन के तार को खीच कर उसे नीचे गिराया। पडोसी के नंबर जैसे तैसे लगाए। पडोसी भला इंसान था। फोन पर कोई बोल नहीं रहा था और फोन आया था अतवा समझ गया कि मामला गंबीर है। उसने आस पडोस के लोगों को सूचना देकर एकटा किया। दरवाजा तोड़कर सभी लोग घर में गुसे। उन्होंने देखा अरुण सहाब पलंग पर मृत पहले अरुण और फिर भावना की मौत हुई। जनाजा दोनों का साथ साथ निकला। पूरा मोहला कंदा दे रहा था। परन्तु दो कंदे मौजूद नहीं थे। जिसकी माबापको सबसे ज़्यादा उम्मीद रही होगी। शायद वे कंदे करोणों रुप्यों की कमाई क भार के साथ अती महत्वक आंग्शा से पहले ही दबे हुए थे। अब अपनी बात पर आते हैं। आज वर्तमान में भी सभी माता पिता अपने बच्चों को खूब पढ़ाना चाते हैं। विदेश भेज कर पढ़ाना चाते हैं। और उन्हें हर तरह से लायक बनाना चाते हैं। पर हम उन्हें इतने लायक बना देते हैं कि वे हमें ही एक दिन नालायक समझने लगते हैं। क्या लाब है ऐसे अती शिक्षित बच्चों का जो आपको अंत समय में धर्म की दो बाते ना समझा सकें। आपका समाधी मरण ना करा सकें। इस कहानी में गलती मात्र बच बच्चों को ऐसी शिक्षा दी है। ऐसी शिक्षा को ही अच्छा माना है इसको ही प्रोधसाहित किया है। और धर्म, संस्कृती, सब्यता, सदाचार आदी को ना अच्छा माना और ना इसे प्रोधसाहित किया। अगर इस वीडियो को देखने वाले आप माता पिता हैं और आप नहीं चाहते कि आपके साथ भी यही घटना घटित हो तो आज ही अपने बच्चों को धर्म के संसकार दीजिए उन्हें पाटशाला में भेजिए स्वाध्या करने के लिए प्रेणना दीजिए और उन्हें शास्त्री विद्वान बनाईए और अगर इस वीडियो को पाने में निमित्त बनेंगे आप से निविदन हैं कि आप इस कहानी को अधिक से अधिक शियर करके सभी माता पिता और उनके बच्चों तक अवश्य पहुंचाएं अगर आपने भी इस कहानी से कोई प्रण लिया हो तो वह हमें कमेंड करके अवश्य बताएं